रोमियों के नाम पॉलूस प्रेवित की पत्री बारवा अध्याए। इसलिए हे भाईयो, मैं तुमसे परमेश्वर की दया स्मरण दिला कर बिंती करता हूँ, कि अपने शेरिरों को जीवित और पवित्र और परमेश्वर को भावता हुआ बलदान करके चढ़ाओ, यही तु परमेश्वर की भली और भावती और सिध इच्छा अनुभव से मालुम करते रहो। क्योंकि मैं उस अनुग्रह के कारण जो मुझ को मिला है, तुम में से हर एक से कहता हूँ, कि जैसा समझना चाहिए, उस से बढ़कर कोई भी अपने आपको न समझे। पर जैसा परमेश् हैं और सब अंगों का एक ही सा काम नहीं, वैसा ही हम जो बहुत हैं मसीह में एक देह होकर आपस में एक दूसरे के अंग हैं। जब कि उस अनुग्रह के अनुसार जो हमें दिया गया है हमें भिन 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 बरदान मिले हैं तो जिसको भविश्धवानी का दान मिला हो, वह प्रेम निश्क पठो बुराई से घ्रना करो भलाई में लगे रहो भाई चारे के प्रेम से एक दूसरे पर मया रखो परस पर आदर करने में एक दूसरे से बढ़ चलो, प्रयत्म करने में आलसी नहो, आत्मिक उनमाद में भरे रहो, प्रभु की सेवा करते रहो, आशा में आनंदित रहो, कलेश में स्थिर रहो, प्रार्थना में नित्य लगे रहो, पवित्र लोगों को जो कुछ अवश्य हो, उसमें उनकी सहायता करो, पहुनाई करने में लगे रहो, अपने सताने वालों को आशिश दो, आशिश दो, श्राप न दो, आनन्द करने वालों के साथ आनन्द करो, और रोने वालों के साथ रो, आपस में एक सा मन रखो, अभिमानी न हो, परंतु दीनों के साथ संगती रख अपनी द्रश्टी में बुद्धिमान न हो, बुराई के बदले किसी से बुराई न करो, जो बातें सब लोगों के निकट भली हैं, उनकी चिंता किया करो, जहां तक हो सके, तुम अपने भरसक सब मनुश्यों के साथ मेल मिलाप रखो, हे प्रियो, अपना पल्टा न लेना, परंतु क्रोध को अवसर दो, क्योंकि लिखा है, पल्टा लेना मेरा काम है, प्रभु कहता है, मैं ही बदला दूँगा, परंतु यदि तेरा बैरी भूका हो, तो उसे खाना खिला, यदि प्यासा हो, तो उसे पानी पिला, क्योंकि ऐसा करने से, तु उसके सिर पर आग के अंगारों का ढेर लगाएगा, बुराई से ना हारो, परंतु भलाई से बुराई को जीत लो.